किरन ने चुपाया मलिस्का का सच बालाजी टेलीश्म जारणेर में जी टीवी के लोगप्रिय शोब भागे लक्ष्मी में आकरसक गामा ने दर्सकों को मनोरंजन का स्वाथ चकाना जारी रखा है पिछले एपिसोड के अनुसर लक्ष्मी रिसी को देख लेती है और वो इशारा देने के लिए अपने अंगोटी को उसकी और खेकती है जल्द ही रिसी कमरे में एंट्री करता है और विकरान की धुलाई करता है मलिस्का यह सब देखकर डर जाती है और वो वहाँ से भागने के लिए तयार रहती है लेकिन वो अपनी मा यानि किरन से टकराती है जिसके बाद किरन मलिस्का के सच को चुपाने की कोसिस करती है हालं की विक्रान गिरफतार होने से पहले मलिस्का को सभी के सामने बे नकाब करके जाता है अब आनल एपिसोड में आप सभी देखें कि मलिस्का डरी हुई एक ही जगा खड़ी रहती है और वो सूशती है कि अब रिशी के साथ उसकी साधिक कभी नहीं होगी किन्तु कीरण कहती है कि अभी भी हमारे पास मौका है बाजी पलटने का इसलिए वो उसे सामनने रहने के लिए कहती है थोरी ही धेर में सभी घर पाउस से हैं और वो कीरण मलिस्का का सचुपाने के लिए सभी से कहती है कि विक्रान मलिस्का से नफरत करता है इसलिए उसमें यह सब कहा आगे वह सबी से कहती है कि विक्रान नहीं चाहता है कि रिशी और मलिस्ता की शादी हो भे भगवान अब आगे क्या होगा क्या कीरन के जहासे में परिवार वाले आएंगे आपको क्या लगता है हमें अपनी रह नीचे कमेंट सेक्शन नहीं बताए और अधिक अपड़र करने के लिए बने रहे आई डव्यम बस के साथ